हेलो गाइज जब भी सुपर पावर्स की बात होती है हमारे जहन में सबसे पहले आरें मैं सुपर मैं इस स्पाइडर मैं आते हैं खेर ये तो बात रही अमेरिकन सुपर हिरोस की आज हमारा टॉपिक और बिसकर्शन है कोरियन सुपर पावर्स जो की डेफिनिटली वीर्ड औ लिस्ट में पहले नमबर पे हैं दो क्यांग फ्रम अनादर में सो बेसिकले ड्रामा दो क्यांग के बारे में है जो कि अपने भविश्य के कुछ मुमेंट्स को विज्वलाइज कर सकता है और हर बार वो अपने विजन में एक प्लड़की को देखता है शुरुआत में मुझ अपने नियर डेट सिच्वेशन में हर एक वो चीज विज्वलाइज करता है जो कि उसकी जिंदगी में इंपॉर्टेंस रखते थे दूसरे नमबर पे है चो रीम फ्रॉम अगर्ल हुसी स्मेल जैसा की टाइटल से ही पता चल रहा है कि इस ड्रामा में फीमेल लीट के पास एबिलिटी होती है स्मेल को देखने की वास्तों में यह बहुत वियर्ड एबिलिटी है लेकिन क्या कर सकते हैं दुनिया में इतनी स सुपरपावर्स हो गई है कि राइटर्स को अजीबों गरीब सुपरपावर्स लिखने पढ़ रहे हैं और दूसरी दरफ में लीट सी आई पीए नाम की विमारी से पीडिट होता है यानि कि उसे दर्थ का बिल्कुल भी एहसास नहीं होता तीसरे नमबर पे चौई माइक केला फ्रॉम अबाउट टाइम इस ड्रामा में हमारे हिरोईं के पास अनफॉर्चिनेट गिफ्ट होता है लोगों के टाइम क्लॉक को देखने का मतलब कि वो लोगों को छूँ कर उनके मढ़ने तक का टाइम देख सकती है यहां तक कि वो ख और बोगो दान्यों आफ़ योड़ आज़ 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 जटींग एंड़ की ऑन्यवा आज़ एवन्च्छ पैकेज़ एडिम कास्टिंग और दिम्स्टोरी का वालीवर स्लिपिंग यह पास एपिलीटी होती है फूचर में होने वाली अनोनी को देखने की अपनी सपनों के जरिये आगे चलके उनकी मलाकात हांग वू से होती है और इंटरस्टिंगली उनके पास भी सपनों के जरिये फ्यूचर देखने की एबिलिटी आ जाती है तो गाइज वांकरी में यह जामा एक ब्रेन एक्सराइस से कम नहीं है इन फैक्ट दूसरा एपिसोड डेफिनेटली आपको गूसबंग्स ला देगा अगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले हम रोज नए ओसम कंटेंट्स अपलोड करते हैं सो प्लीज सब्सक्राइब आर चैनल एन हिद दे बैल आइकन पाथवे नंबर पे है ओसू फ्रॉम डेट मैन ओसू ये एक फैंटेसी ड्रामा है जिसमें ओसू के पास एबिलिटी होती है लोगों के इमोशन्स को देखने की मोरोवर उसके पास एक मैजिकल ट्री होता है जिसके पोलन ग्रीन्स के मदद से लोग प्यार में ढूप जाते हैं इन सब के बावजूद उसकी जिन्दगी में बहुत अकेला पन होता है आगे वो एक पुलिस वूमन से मिलता है जिसका अपने बॉइफरिन से ब्रेक अप हो गया होता है छटे नमबर पे हैं जॉन वू फ्रम वैंट टाइम स्टॉप जॉन वू जो कि हमारी टामे का हीरो है उसकी पास बहुत स्पेशल एबिलिटी होती है समय को रोकने की अनलाइक कुछ सलवर फ्रम मार्वल जिसके पास तेज भागने की अबिलिटी होती है के बजाए जॉन वू के पास गिफ्ट होता है पूरे इनवर्स का टाइम रोकने का लेकिन इंटेस्टिंगली उसकी जिंदगी में एक लड़की आती है जो कि उसके रोकेवर टाइम में मुवमेंट कर सकती है जिसनन भी वहाँ जिको वो तो क्या गोई है आत्मे नंबर पे हैं दू मिंग जू फ्रम माई लव फ्रम अदर स्टार तो गाइस बेसिकली दू मिंग जू एक एलियन होता है और उसकी सुपर पावर्स की लिस्ट बहुत लंबी है फ्रम टैलिपोटि दू मिंग जू ये सब कर सकता है लिसू के सुपर पावर्स का एक एक्स्प्लेनेशन है बकी फ्रम मार्वल यानि की लिसू के पास रोबोटिक या फिर सुपर नैचरल आम होती है जिसके कारण उसका एक हाथ बहुत ज्यादा ताकतवर होता है नहीं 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 है नवे नमबर पे है नामशीन फ्रम आर्यो यूमन टू बेसिकली नामशीन इस ज्रावा में एक एंड्रोइड रोबोट होता है नामशीन के पास बहुत एबिलिटीज होती है जैसे कि वो सारी टेक्नोलोजिस को कंट्रोल कर सकता है जूट पकर सकता है और सुपर अन्थ होना तो लाजमी है वेल वो ड्रागन बॉल के एंड्रोइड रोबोट इतना पावफुल नहीं होता फिर भी इतना सब कुछ भी होना काफी है अब अंत में दसवे नमबर पे हैं हेवेग फ्रम प्राइड ओफ वाटर गोर्ड इस ड्रामा में हेवेग एक वाटर गोर्ड होता है यानि की पानी से रिलेटेड हर एक पावर उसके पास होती है तो गाइस हमारे वीडियो यहीं पर समापत होती है उमीद करती हूँ आपको हमारा कॉंटेंट पसंद आया होगा थैंक यू गाइस